Hello everyone, आज मैं बात करूँगा HEC की दरफ से जो scholarships announced हुए हैं, specifically जो Chinese government scholarship के साथ connected हैं, Chinese universities के scholarship हैं, basically ये category A के spec scholarship से इसमें apply करने के लिए applications open हैं, तो आज मैं बात करूँगा कि आप किस तरीके से जो है वो सबसे पहले उसकी requirements की हैं और secondly जो है वो आप किस तरह से इसके लिए apply कर सकते ह चरवान हैं और मैं उन लोगों को guide करता हूँ जो चाइना में self finance पर या scholarship पर आगे पढ़ना चाते हैं या काम करना चाते हैं work visa पर इसक्टरा, anyways अगर आपको किसी भी किसम की question है study in China से related work in China से related तो आप मुझे जो है वो comment में पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे facebook पर add कर ल one से जो है वो मुझे message कर सकते हैं anyways सबसे पहले में बात करूंगा कि आपकी basic requirements किया है एच इसी के scholarship apply करने के लिए तो मेरे बास कि जो scholarship की requirements है वो मुझे प्रिल की हैं इसमें जो सबसे पहले requirement लिकी है वो यह है कि आपको जो है वो citizen of citizen of Pakistan होना चाहिए या फिर अजाद जमोट किश्मीर होने चाहिए और second least में जो requirement हो है कि आपकी at least 12 years of education complete होने चाहिए FAFACR equivalent A level और आपकी जो age है वो 25 years से कम होने चाहिए अगर आप bachelor's के लिए apply करने यह जो requirements होंगी यह almost similar to CAC होंगी और second least में must be bachelor's degree holder under the age of 35 अगर आप bachelor's के लिए करने तो 35 से कम उमर होने चाहिए और अगर आप PhD के लिए करना चाहते हैं तो आपके पास master's की degree होनी चाहिए और 40 years of education आपके होनी चाहिए सो यह जो है यह basic requirement है और जो deadline है इस scholarship को apply करने के लिए HEC के दूब वो है 15 March 15 March so 15 March 2019 so कुछ दिन बाकी हैं इसमें अगर आप apply करना चाहते हैं तो आपको जल्द जल्द apply करना चाहिए हैं अब मैं बात करता हूं कि किस तरह से आप apply कर सकते हैं सबसे पहले requirement यह है कि आप जो है वह है वह है एपोर्टल डाट एची सी डाट जी ओवी डाट पी के इस website पर जाके आपको अपना profile create करना होगा और वहां पर आपने एक application जो है वह इस scholarship के लिए submit करनी होगी secondly जो है वह आपको Chinese web portal जो है CAC का उसके ओपर जाके category A select करके आपको bilateral program select करके उसमें जो है वह application form फिल करना होगा और इसके लिए जो work portal है वह है cac.edu.cn slash live हुआ यह जो है मैं link में जो है वह नीचे description में जो है वह मैं add कर दूँगा आप आप हांस इसको access कर सकते हैं उसके इसके लिए आपको 300 रूपीज जो है वह HEC के account में submit करवाना होंगे और यह आप किसी भी HBL की branch से जो है वह submit करवा सकते हैं और इन्होंने account number mention किया हुआ है और यह भी मैं description में add कर देता हूँ इस account number में आपने जो है वह submit करवाने हैं और यह है जी H9 branch Islamabad जो कि यह online transfer जो है वह handle करती है anyways इसके साथ जो है एक important information वह लिखी है वह यह है कि आपने दोनों पॉर्टल्स पर CAC के और चाइना HEC के पॉर्टल पर अपलाई करने के बाद आपने जो documents हैं वह किसी को send नहीं करन करने एना embassy को send करने नहीं आपने जो है वह किसी university को send करने बलके आपने wait करना है और जब तक यह है वह result अनौंस नहीं कर देता तब तक जो है वह आपको document send नहीं करने पड़ेंगे जब है जो है वह result अनौंस कर देगा उसके बाद आपसे जो है वह documents की demand की जाएगी और आप किसी भी stage base में लिखा हुआ है कि आप जो है by hand documents जो है वह submit नहीं करवा सकते और incomplete information जो है उसको entertain नहीं किया जाएगा documents जो अगर आप select हो जाते हैं और आपको HEC documents मंगते हैं तो उसके लिए आपको documents required होंगे वह होंगे आप की जो आपकी जो आप अप्लिकants Fathers CNIC, Copies of Applicants Domicile, HEC online submitted form all educational degrees and transcripts from metric to masters whatever you have or chinese online application form, get pre-admission letter from Chinese university if possible ऐपन जो ग्रीकर्ट्स विदाँव्टी से मौत लिए सिम्पल यह है कि आप चैनीज र्विश्टी का जो फिल करें और यूटिक को रिक्वेस्ट्स करें कि वह आपको प्रीड्मीशन लेटर दे प्रीड्मीशन लेटर आप लुड दोडिफरेंट चीजे नियुस don't confuse them. जो acceptance letter है वो basically आपको supervisor जो है वो provide करता है किसी भी university का अब वो लेकिन जो pre-admission letter है वो आपको HEC का जो sorry university का जो admission department है सिफ वो issue करता है और उसके इलाबा जो है documents requirement में language certificate, HSK, IELTS, TOEFL report वगरा जो है वो आपको चाहिए होगा. फोटो कोपी of valid passport information page अगर आपके पास passport नहीं है तो फिर भी आप जो है वो आपको apply नहीं कर सकेंगे आपको चाहिए होगा. वो यह application की stage पे नहीं चाहिए होगा, use of documents required होगे जब आप जो है वो HEC की दरफ से इस program में select हो जाएंगे. उसके लाबा दो recommendation letters जो है वो original आपको चाहिए होंगे और वो किसी भी प्रोफेसर से आप अपनी university की associate professor से जो है वो ले सकते हैं. यह उसके लाबा दो recent passport size photographs और copies of applicant statement of purpose, original health fitness certificate यह वो आप किसी भी डॉक्टर से जो है वो यह certificate fill करवा के तो submit करवा सकते हैं. नो criminal record यह आपको police से जो है clearance लेनी पड़ेगी और वो एक certificate issue करेंगे वो आपको साथर टैच करने होगा. अगर आपकी certificates जो है वो English में नहीं है या Chinese में नहीं है तो वो आपको translate करके English में translation जो है उसकी submit करवाने होगी. For example, अगर आपके किसी French language में कोई आपका certificate है या आपका किसी और language में like Spanish तो वो आपको English में translate करवाना होगा और वो जरूरी है. उसके लबाब as such कोई अगर हाँ अगर आप government employee है और आप HCC की scholarship apply कर रहें तो आपको अपने department से NOC जो है वो लेना पड़ेगा. So यह वो basic requirements है जो आपको लाजमी जो है वो फिल करनी होंगी उसके बगार आप apply नहीं कर सकते हैं और basically purpose यह था इसका के जो Chinese embassy इसलामबाद में category है जो है वो apply की जाज़ी पहले बाट वहां पर application बहुत ज़्यादा होगी है जिसकी वज़ा से जो है वो यह हीज़ी की दुर्फ शिफ्ट कर दिया गया anyways आपका अगर किसी भी किसम का हीज़ी या आपका Chinese government scholarship या studying चैनल से लिटर क्विस्टिन है तो आप मुझे जो है कमेंड में पूछ सकते हैं और आप मुझे पर्सनल मैसेज भी कर सकते हैं मेरे इंस्टाग्राम पर जो कि है दिनोषवन मैं दिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा और मैं आपको डिरेक्ट उसका रिप्लाइ भी कर दूँगा थैंक्स वर वाचिंग